अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो उर्दू ज़बान की तीसरी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर फोर्टी फोर। पाठ का नाम है ग़िज़ा। तो आज हम गिज़ा के बारे में सीखेंगे। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो आइए हम पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो चीज़ें हम खाते हैं, जो चीज़ें हम खाते हैं, उनकी खासियतें मुख्तलिफ़ हैं। उनकी खासियतें मुख्तलिफ़ हैं। बाज़ तो बदन की परवरिश करती और ताकत बढ़ाती हैं। बाज़ तो बदन की परवरिश करती और ताकत बढ़ाती हैं, जैसे गेहूँ, चना, दूध। बाज़ चीज़ें सिर्फ़ गर्मी को कायम रखती हैं। बाज़ चीज़ें बाज़ चीज़ें सिर्फ़ गर्मी को कायम रखती हैं, जैसे रोगन और शक्कर, जैसे रोगन और शक्कर। हो सके तो हर किस्म की चीज़ें खाओ, हो सके तो हर किस्म की चीज़ें खाओ, ताकि हर तरह का फ़ायदा हासिल हो, ताकि हर तरह का फ़ायदा हासिल हो। मेवा और हरी तरकारियाँ भी अक्सर खानी चाहिए। मेवा और हरी तरकारियाँ भी अक्सर खानी चाहिए। मगर मुद्दत तक ये चीज़ें ना मिले तो खून फ़ासिद हो जाता है। मगर मुद्दत तक ये चीज़ें ना मिले तो खून फ़ासिद हो जाता है। बाज़ चीज़ें की अक्सर भी मुज़िर हैं। बाज़ चीज़ों की अक्सर बाज़ चीज़ों की कसरत भी मुज़िर है। मसलन घी, शक्कर, चावल से बदन में चर्बी बढ़ती है। मसलन घी, शक्कर, चावल से बदन में चर्बी बढ़ती है। चर्बी की अफ़ज़ाइश से मोटा मोटापा ज़्यादा और ताकत कम होती है। चर्बी की अफ़ज़ाइश से मोटापा ज़्यादा और ताकत कम होती है। जो ग़िज़ाएँ हम हरारत के को बढ़ाते हैं, जो ग़िज़ाएँ हरारत को बढ़ाती हैं, जैसे घी, गोश्त और मग़ज़ियात उनका भी खाना ज़्यादा सर्द मुल्क और सर्दी मौसम में मुनासिब है। गोश्त और मग़ज़ियात उनका भी खाना ज़्यादा सर्द मुल्क और सर्द मौसम में मुनासिब है। मगर मुल्क और गर्मी मौसम में ग़ल्ला, दूध, तरकारियाँ और फल ज़्यादा मुनासिब आते हैं। गर्म मुल्क और गर्म मौसम में ग़ल्ला, दूध, तरकारियाँ, फल ज़्यादा मुनासिब आते हैं। मसाला की भरमार भी मादे को बिगाड़ देती है। मसाला की भरमार मादे को बिगाड़ देती है। सिर्फ़ इतना चाहिए जिससे खाना खाने के जायका और तासीर की इस्लाह हो जाए। सिर्फ़ इतना खाना चाहिए जिससे खाने का जायके और तासीर की इस्लाह हो जाए। खाना उस वक्त खाओ जबकि पहला खाना हज़म हो चुका हो। खाना उस वक्त खाओ जबकि पहला खाना हज़म हो चुका हो। रात का खाना इतनी देर करके ना खाओ। रात का खाना इतनी देर करके ना खाओ कि खाते ही सो जाओ, कि खाते ही सो जाओ। एक बार बहुत खाने से कई बार थोड़ा थोड़ा खाना बेहतर है। एक बार बहुत खाने से कई बार खाना थोड़ा थोड़ा खाना बेहतर है। कम खाने से इतनी मुज़रत नहीं, कम खाने से इतनी मुज़रत नहीं पहुँचती, कम खाने से इतनी मुज़रत नहीं पहुँचती जितनी ज़्यादा खाने से, कच्चा खाने से, सड़ा बुसा खाने से निहायत मुज़िर है। जितनी ज़्यादा खाने से, कच्चा खाने से, सड़ा बुसा खाने से निहायत मुज़िर है। जिस बर्तनों में खाना पकता है, जिन बर्तनों में खाना पकता है उनको खूब साफ़ रखना लाज़िम है। उनको खूब साफ़ रखना लाज़िम है। अगर ता अगर तांबे के हों तो उन पर कलई होनी चाहिए। अगर तांबे के हों तो उन पर कलई होनी चाहिए। तांबे का जंकार सख्त ज़हर है। तांबे का जंकार सख्त ज़हर है।